Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए फुल सिलेबस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज मैं लेकर आई हूँ। ये सवाल as it is upcoming exam में पूछे जा सकते हैं, इसीलिए हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ मैं आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन दूंगी, ताकि स्टूडेंट्स अगर अभी भी आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं हैं तो वो आसानी से क्लियर होते रहें।
स्टूडेंट्स, इस कम समय में Paper 1 की तैयारी करना बिल्कुल पॉसिबल है। बस आपको इसके लिए एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ और एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से स्मार्ट प्रिपरेशन करनी होगी। और इन सभी चीज़ों का ध्यान रखते हुए Paper 1 का कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जहां पर डेली आपको 2 से 3 लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, जिसके साथ आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। साथ ही हम आपको यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज रिकॉर्डेड सेशंस भी देते हैं, ताकि इस कम समय में जल्दी से आप सभी हर एक यूनिट को कवर कर सकें। दो व्हाट्सएप नंबर्स आपको दे रही हूँ, आप इन पर कांटेक्ट करके इसकी पूरी जानकारी ले सकते हो। और इस कोर्स के साथ स्टूडेंट्स आप सभी को हमारे एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाएगा, जिसमें हर क्लास के बाद आपको PDF Notes मिल जाएंगे, जिससे कि आपका नोट्स बनाने का और एमसीक्यूज नोट करने का समय भी बच जाएगा। एंड रिविजन के लिए ये 5000 क्वेश्चंस हैं, जिसमें आपको यूनिट वाइज हर क्वेश्चन के आंसर के साथ एक्सप्लेनेशन भी मिलेगी। और इसमें से आपको Paper 1 में 50 में से लगभग 30 प्लस क्वेश्चन जरूर एज इट इज देखने को मिलेंगे। साथ ही फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, जिसके लिए आपको Global Online app download करना है। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बायलिंगुअल कोर्स है, इंग्लिश हिंदी सभी कोर्सेज हैं। आपके एग्जाम के अलावा अदर स्टेट्स के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी आपको आंसर्स के साथ हम प्रोवाइड करवाते हैं एंड डेली लाइव लेक्चर्स भी आपको हम यहाँ पर देंगे। सो, ये बेस्ट कोर्स है जो कि इस कम समय में आपको एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करवाएगा एंड बहुत आसानी से आप अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं।
इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है आईसीटी यूनिट में से पूछा गया। The internet protocol address of each computer is. So देखो, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस यानी कि आईपी एड्रेस, आप लोगों ने इसके बारे में जरूर सुना होगा। जैसे किसी भी पर्सन का एक यूनिक नंबर, आधार नंबर होता है जो कि उनकी एक आइडेंटिफिकेशन होती है, वैसे ही जो भी कंप्यूटर इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होता है, अब आपको तो पता ही है कि हर एक डिवाइस आज के समय में इंटरनेट के साथ कनेक्ट होती ही है, तो हर एक डिवाइस को एक यूनिक नंबर दिया जाता है जो कि आईपी एड्रेस कहलाता है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर यूनिक नंबर, यूनिक एड्रेस ये होता है। Okay, next question is what is the full form of BCR as used in computer related activities. So ये भी आईसीटी यूनिट में से क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। बीसीआर की फुल फॉर्म पूछी गई है। सो स्टूडेंट्स इसकी फुल फॉर्म होती है बार कोड रीडर। अब देखो, आप लोगों ने शायद ये नहीं सुना होगा, आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन एक एग्जाम्पल मैं बताऊंगी तो आपको क्लियर हो जाएगा। आपने ये वाला कोड तो जरूर देखा होगा, आप कुछ भी खरीदो, आप चाहे एक कोई 10 रुपए की पेन खरीदो या फिर आप बड़ी सी कोई 100 रुपए की चॉकलेट ही खरीद लो, कुछ भी प्रोडक्ट आप खरीदते हो मार्केट से, सो, उसमें ये कोड बना होता है। एंड जब आप लोग कभी किसी मॉल में जाते हो या फिर किसी भी शॉप पर जाते हो, बड़ी सी शॉप पर, वहां पर बिल जो बनाया जाता है वो इस कोड को इस मशीन से स्कैन करके बनाया जाता है, ठीक है। सो ये वाली जो मशीन है इसको बोला जाता है बार कोड रीडर, और ये जो कोड होता है इसको बोला जाता है बार कोड। ओके, इससे क्या होता है, इसमें सारी डिटेल्स हाइड की होती हैं उस प्रोडक्ट के बारे में जो कि आप लोग इस मशीन से रीड कर सकते हो, राइट। अगर आपने ये देखा है तो जरूर मुझे बताइए। Next question is, which of the following is not an example of storage devices? So storage devices पर एक सेपरेट वीडियो मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए लेकर आने वाली हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो स्टोरेज डिवाइसेस, देखो सीडी है, सीडी एक स्टोरेज डिवाइस है जिसके अंदर हम लोग सॉन्ग्स, मूवीज या कोई भी फोटो वीडियोस को स्टोर कर सकते हैं। सेम डीवीडी भी होती है, हार्ड डिस्क में भी ऐसा ही होता है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर लूप पैटर्न। सो ये किसी भी तरह का स्टोरेज के लिए यूज नहीं होता। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ। ये होमवर्क क्वेश्चन आपकी तैयारी में मदद करेगा एंड एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। होमवर्क क्वेश्चन ये है कि फुल फॉर्म बताइए मुझे सीडी की और डीवीडी की। अगर आपको आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो चाहे आप लोग गूगल पे सर्च कीजिए आंसर को और फिर मुझे कमेंट करके बताइए। इससे क्या फायदा होगा, इससे बाकी स्टूडेंट्स को भी आप मदद कर रहे हो एंड एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आप लोगों को याद रहेगा कि हमने उस चीज को टाइप किया था कॉमेंट में, तो बहुत हेल्प आप लोगों की हो जाएगी। Okay, next is what is Norton. So Norton क्या है? आप सभी ने कंप्यूटर यूज किया है, मोबाइल यूज किया है, तो आप लोगों ने वायरस का नाम भी सुना होगा। वायरस क्या होता है? कोई भी अनवांटेड फाइल्स अगर हमारे लैपटॉप, हमारे मोबाइल में आ जाती हैं तो उसको वायरस बोला जाता है। एंड वायरस को रिमूव करने के लिए या फिर उसको हमारे कंप्यूटर में आने, अंदर एंटर होने से रोकने के लिए यूज होता है एंटीवायरस। एंड एंटीवायरस का नाम है नॉर्टन। ठीक है, आप समझ सकते हो कि ये एक एंटीवायरस का एक ब्रांड है, एक टाइप है। ओके, नाम होता है ये नॉर्टन एंटीवायरस। ओके, सो आप लोगों के लिए देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं होल्ड पर रख रही हूँ। आईसीटी में एक इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे आप पे वीडियो लेकर आनी है, एक मेमोरी पे आप लोगों के लिए मैं वीडियो लेकर आने वाली हूँ और एक आप लोगों के लिए एंटीवायरस एंड वायरस पे सेपरेट वीडियो आएगी। तो इसके अलावा भी कोई टॉपिक अगर आपको लगता है कि मुझसे अभी तक मिस हो चुके हैं, आप मुझे बता दीजिए, मैं जल्दी से जल्दी वो सेशंस आपके लिए लेकर आऊंगी। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how internet banking can be accessed through. So internet banking को कैसे हम यूज कर सकते हैं? आप सभी ने देखा है आजकल ऑनलाइन हम लोग गूगल पे यूज करते हैं या फिर ऑनलाइन घर पर बैठे ही बैंक के बेनिफिट्स उठा सकते हैं। तो वो कैसे होता है? मोबाइल में यूज कर सकते हो अगर आपके मोबाइल में इंटरनेट है, लैपटॉप में यूज कर सकते हो विद इंटरनेट फैसिलिटी, कंप्यूटर में भी यूज कर सकते हो with internet facility. So correct answer है ऑप्शन नंबर डी। बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, आप लोगों को देखो यहाँ पर कितना लेवल इसका क्या है आपको क्लियर आइडिया हो रहा होगा।
Next is which of the following is not an input device. So input devices क्या होती हैं? कंप्यूटर के अंदर किसी भी डिवाइस की मदद से अगर हम लोग डेटा या इंफॉर्मेशन को एंटर करते हैं सो उसमें हमें मदद करती हैं इनपुट डिवाइसेस। ठीक है, सो माइक्रोफोन क्या करते हैं? माइक्रोफोन आवाज हमें अपनी बाहर की आवाज कंप्यूटर या मोबाइल के अंदर एंटर करने में मदद करता है। कीबोर्ड क्या करता है? कीबोर्ड में जो बटन्स होते हैं उसको अगर प्रेस करेंगे तो वो सारा डेटा कंप्यूटर के अंदर डालने में हमें मदद करता है। ठीक है, Mozilla Firefox and mouse. Mouse क्या करता है? माउस आप चलाओगे, किसी भी फोल्डर के अंदर क्लिक करोगे तो आप लोग उस फोल्डर को ओपन कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर ए, बी और डी ये तीनों इनपुट डिवाइसेस हैं। इसमें पूछा गया है नॉट, सो नॉट में आ गया मोजिला फायरफॉक्स। ये क्या है? आउटपुट डिवाइस भी ये नहीं है। मोजिला फायरफॉक्स क्या है? ये आप लोगों के पास एक वेब ब्राउजर है। ठीक है, मोजिला फायरफॉक्स हो गया। आप लोग गूगल क्रोम यूज करते हो अपने मोबाइल फोन में भी। ठीक है, इसके अलावा आप लोग इंटरनेट एक्सप्लोरर को यूज करते हो। ये सब क्या है? वेब ब्राउजर है। इस पे भी एक सेपरेट वीडियो मैं कल ही आपके लिए लेकर आऊंगी। ओके, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है the National Disaster Management Authority functions under which union ministry. So राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण केंद्र जो है वो किस मंत्रालय के अंदर काम करता है? ये करता है आपका होम अफेयर्स के अंदर काम। सो, जितने भी मिनिस्ट्री हैं आपको ये पढ़कर जाना है कि कौन कौन सी मिनिस्ट्री किसके अंदर आती है एंड क्या क्या उनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। Next question is at this juncture the development and environment have become what? They have become opposite to each other. देखो अपोजिट क्यों उसको बोला गया है? अगर हम लोग कंट्री की या फिर किसी पर्टिकुलर एरिया की डेवलपमेंट कर रहे हैं तो उसके लिए हमें एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है। यानी कि कोई अगर प्रोजेक्ट बनाना है, कोई बिल्डिंग बनानी है या फिर कोई कुछ भी चीज़ बनानी है जिससे कि किसी ह्यूमन को हेल्प हो, उसके लिए ईजी हो, तो हमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है, बहुत सारे पेड़ काटने पड़ रहे हैं, या फिर अगर लोगों की सुविधा के लिए रोड हमें बनाने हैं तो भी हमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है। तो वो सब चीजें क्या हैं, ये ऑपोजिट हैं एक दूसरे के। एंड वहीं अगर हम लोग पर्यावरण को बचाने लगेंगे तो ह्यूमन को जो है बेनिफिट्स नहीं मिल पाएंगे। Next is result of deforestation is. So जो पेड़ों के कटान होते हैं उसका क्या परिणाम है? सो, उसका परिणाम होता है डिस्टर्बेंस ऑफ नेचुरल बैलेंस, यानी कि जो देखो आप लोगों को पता है कि आज के समय में मौसम में कितनी आ, कितने ज्यादा उतार चढ़ाव आते रहते हैं, है ना। सो पेड़ कट रहे हैं जिसकी वजह से बारिश कम हो रही है, हमारे पर्यावरण को नुकसान हो रहा है। सो नेचुरल बैलेंस जो होता है उसमें डिस्टर्बेंस होती है, उसका संतुलन बिगड़ जाता है।
Extinction of medi-, medicinal plants, यानी कि जो भी मेडिसिन, जो औषधि वाले प्लांट्स होते हैं, जिससे जड़ी बूटियां होती हैं, जिससे बहुत सारी बीमारियों को पहले के जमाने में ठीक किया जाता था, वो भी कट रहे हैं जब हम पेड़ काट रहे हैं या वनों को काट रहे हैं। रेन साइकिल बिकम्स इरेगुलर, आप लोगों को पता है कि बारिश जो गड़बड़ होती है कि किसी भी समय बारिश हो जाती है, कभी भी तेज गर्मी आ जाती है, ये सब किसकी वजह से है? डिफॉरेस्टेशन की वजह से है। So correct answer is option number D, that is all of the above. Students, अगर आपको ये सीरीज पसंद आ रही है एंड आप और भी क्वेश्चन सीरीज मुझसे चाहते हो कि मैं सॉल्व करके लेकर आऊं ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं, तो मुझे कमेंट कर दीजिए, या पर्टिकुलर टॉपिक पर आपकी कोई डिमांड है तो भी मुझे जरूर बताइए, मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूंगी। Next is environmental management is related with what? So environment को यानी कि पर्यावरण का प्रबंधन किस चीज से संबंधित है? सो ये प्रिजर्व, प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन यानी कि संचयीकरण और संरक्षण दोनों से ही जुड़ा हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है which one of the following is not not a natural hazard. Natural hazard मतलब प्राकृतिक आपदा कौन सी नहीं है? अर्थक्वेक भूकंप प्राकृतिक आपदा है, सुनामी भी एक प्राकृतिक आपदा है, उसके अलावा फ्लैश फ्लड आकस्मिक बाढ़ जो होती है वो भी एक प्राकृतिक आपदा आपदा है। न्यूक्लियर एक्सीडेंट्स जो हैं ये प्राकृतिक नहीं होती है, ये मानव निर्मित होती है। Next question is according to revised grading pattern of NAAC the highest grade is what? So इसके आंसर पे जाने से पहले मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि नेचुरल हजार्ड्स कौन कौन से हैं उसकी लिस्ट आपने याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा जैसे इस बार देखो भूकंप आया, आप लोगों को पता होगा लेटेस्ट न्यूज कितना ज्यादा अर्थक्वेक आया था, अर्थक्वेक का क्या रीजन हो सकता है, ठीक है, क्या क्या इसके कारण हो सकते हैं, ये सब एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा आप लोगों से सोलर एनर्जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप लोग जरूर पढ़कर जाइएगा। So highest grade A plus plus कर दी गई है नैक के द्वारा। नैक की फुल फॉर्म क्या है एग्जाम में पूछा जा सकता है, मैं नहीं बताऊंगी, ये भी आपके लिए होमवर्क है जो कि आप मुझे कमेंट करके बताओगे, वहां पर ही मैं आपको बताऊंगी कि आपका सही है आंसर या गलत है। नैक की full form. Next question assertion reason based है, इसमें पूछा गया है sustainable development is critical to wellbeing of human society and कारण ये बताया गया है environmentally sound policies do not harm the environment और deplete the natural resource code resource, ठीक है। सो इसके कोड्स गिवन है। सो करेक्ट आंसर ये है कि बोथ स्टेटमेंट्स आर ट्रू, लेकिन रीजन जो है वो इसको करेक्टली आइडेंटिफाई एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। अगला क्वेश्चन इकोसिस्टम से रिलेटेड है। तो सबसे पहले इकोसिस्टम आप लोगों को पता होना चाहिए कि होता क्या है। देखो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें स्टेटमेंट्स दी गई हैं कि ecosystem comprises both biotic and abiotic component. So ecosystem एक जियोग्राफिकल एरिया है, ठीक है, ये एक जियोग्राफिकल एरिया है जहां पर प्लांट्स, एनिमल्स और भी छोटे-छोटे जीव जंतु ये सब चीजें क्या करते हैं, रहते हैं, एक साथ रहते हैं, एक in the form of bubble of life, ठीक है। सो इसको सिंपल लैंग्वेज में हम कहें, क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले वो अपने परिवेश से संबंधित सभी पौधे व पशु इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। सो इसमें डायरेक्टली आंसर पे जाते हैं, that is 1 and 2। Ecosystem comprises biotic and abiotic component and solar radiation is the main driving force of ecosystem. Solar radiation मतलब क्या होता है, इसका मतलब सौर विकिरण जो होता है, सूर्य की जो एनर्जी होती है वहीं से इन लोगों को एनर्जी मिलती है एंड वहीं से इन लोगों को जीवन अच्छे से मिलता है। ये एक क्लोज्ड सिस्टम नहीं है एंड उनकी अपनी प्रोडक्टिविटी भी नहीं होती है। Next question is Indira Gandhi National Open University. अब देखो यहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। Indira Gandhi National Open University मतलब इग्नू। इग्नू से बहुत सारे बच्चे कोर्स करते हैं, ये वही बात की गई है। इग्नू को कब एस्टैब्लिश किया गया? इसको 1985 में एस्टैब्लिश किया गया। सो, आप लोगों को पढ़कर जाना है इग्नू के बारे में सब कुछ कि कब एस्टैब्लिश किया गया, किसने एस्टैब्लिश किया, एग्जैक्ट डेट कौन सी थी इसकी एस्टैब्लिशमेंट की, इसके अलावा इग्नू की क्या-क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, इग्नू के लेटेस्ट चेयरमैन या फिर लेटेस्ट अथॉरिटी, हायर अथॉरिटी कौन-कौन सी है, ठीक है, ये सब आपने पढ़कर जाना है, एग्जाम में आएगा। Next is teacher working for the rehabilitation of disabled children must register themselves with what? They must register themselves with RCI. Next question is the Indian Institute of Advanced Studies situated in? It is situated in Shimla, that is in Himachal Pradesh. Next question is the regulatory body for distance education in India is? So regulatory body जो कि distance education India में करवाती है वो है यूजीसी। यूजीसी की फुल फॉर्म क्या है? University grant commission. सो ये यूजीसी, सीबीएसई, आईसी, एआईसीटीई, इनकी आपको रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फुल फॉर्म सब कुछ पता होनी चाहिए, ठीक है। एग्जाम में जो ऑप्शंस होते हैं ना उनमें थोड़ी थोड़ी सी डेफिनेशंस में फर्क होता है, तो आप लोग कंफ्यूज हो सकते हो। सो इसलिए अच्छे से इन चीजों को क्लियर करके जाइएगा। जैसे कि अगर हम बात करें यूजीसी डिस्टेंस एजुकेशन में भी हमें हेल्प करता है इग्नू के साथ मिलके। सीबीएसई क्या करता है, ये हमें स्कूल एजुकेशन में प्रोवाइड कराता है, एनसीईआरटी भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। AICTE All India Council for Technical Education इसकी फुल फॉर्म होती है। ये जितने भी टेक्निकल कोर्सेज हैं जैसे कि इंजीनियरिंग कोर्सेज होते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं, उसमें हमें मदद करता है। उसका पूरा करिकुलम सेट करना, सिलेबस सेट करना, ध्यान रखना हर एक चीज़ का, ये एआईसीटीई की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
Next question is who was the first chairman of UGC. देखो मैंने आप लोगों को बताया था ना कि यूजीसी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। वैसे मैंने आपको बताया इग्नू के फर्स्ट चेयरमैन, करंट चेयरमैन कौन है, कब शुरू हुआ, ये पता होना चाहिए। तो देखो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। So first chairman was professor S S Bhatnagar. ये क्वेश्चन, uh, UGC NET में बहुत पहले पूछा गया था, आई थिंक 2016-17 में पूछा गया था और 18 में इधर पूछा गया। तो बहुत बार ऐसा होता है कि नेट एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं, बेसिक लेकिन एडवांस नहीं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डेटा इंटरप्रिटेशन में से फोर स्टूडेंट्स के यहाँ पर टेबल में दिया गया है O P Q R and चार सब्जेक्ट्स दिए गए हैं 1 2 3 4। ठीक है, इसके बेस पे क्वेश्चन ये दिया गया है। ए स्टार का मतलब है एब्सेंट, जैसे कि ये पेपर सब्जेक्ट में सब्जेक्ट 2 में क्यू जो है एब्सेंट था, सब्जेक्ट 4 में ये वाला स्टूडेंट एब्सेंट था, इस तरीके से। Which student has got 60 to 65% in the total of attempted paper? तो देखो 60 और 65% के बीच में किन्होंने स्कोर किया है। अब इसमें आपको कैलकुलेशन करनी ही नहीं है, ये इतना बेसिक क्वेश्चन है कि आप लोग डायरेक्टली इसको देख करके बता सकते हो। ठीक है, वो कैसे? अब देखो ओवरऑल अगर आप पहले ओ के जितना भी स्कोर है उसको कैलकुलेट करो, देखो मैक्सिमम स्कोर 60 से ऊपर हो जाएगा जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर अगर देखोगे स्कोर बहुत कम है, 60 और 65 के आसपास नहीं होगा। यहाँ पर 60-65 के आसपास हो सकता है, लेकिन बीच में एक एब्सेंट मार्क है। एंड लास्ट वाले में भी देखो एक एब्सेंट मार्क है, लेकिन फिर भी ये 60 से 65 के बीच में हो सकता है। तो ओवरऑल देखकर ही आपको पता चल रहा है कि हाईएस्ट वैल्यूज कहाँ पर है। हाईएस्ट वैल्यूज ओ में है, तो 60 से लेकर के 65% स्कोर किन्होंने किया है, ओ ने किया है। Next question is which student has got minimum average marks. So minimum average marks किन्होंने लिए हैं ये भी आपने देखना है। इसके लिए आपको सबको प्लस करना है। इनको अगर सबको प्लस करोगे तो आपको आ जाएगा 241, इसको अगर प्लस करोगे तो फटाफट से कैलकुलेट कर लीजिए, ये आ जाएगा 99, नेक्स्ट आ जाएगा 210 और लास्ट आ जाएगा आपके पास 216। ठीक है, सो देखो मिनिमम किसका है, मिनिमम है यहाँ पर पी का score, that is 99। So correct answer is option number 2। बहुत इजी क्वेश्चन है। Next question again DI based है, लेकिन यहाँ पर आपके टेबल की जगह पाई चार्ट दिया गया है। सो इसमें देखो पाई चार्ट में एक चीज ध्यान रखिएगा कि ओवरऑल देखो किसी भी सर्कल में ओवरऑल डिग्री में बात की जाती है, तो किसी भी सर्कल की डिग्री 360 होती है, तो ये आपको याद रखना है। What is the percentage of expenditure on education?
but uh, sorry education out of total monthly expenditure. So अब देखो इस क्वेश्चन में टोटल कितना है, टोटल मंथली एक्सपेंडिचर बोला है। सो टोटल एक्सपेंडिचर है इनका 360, राइट। एंड यहाँ पर पूछा गया है percentage on education. So education में है 90%। सो परसेंट में है लेकिन ये डिग्री में है, तो इसको कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? इसको आप करोगे 90 बाय 360 इंटू 100। सो जब आप लोग इसको पूरा कैलकुलेट करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा 25%। So correct answer is option number C. Okay, next question is if expenditure on food is 1500 then what will be the expenditure on cloth? So देखो फूड यहाँ पर 170% बताया गया है एंड ये बोला है कि इसमें टोटल 1500 है, ठीक है। सो वैसे ही क्लोथ में बताना है तो 170 का 1500 बनता है तो 70 का हम कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये अप्रोक्सीमेटली आप लोगों का 500 बनता, लेकिन 500 कोई भी ऑप्शन नहीं है। सो करेक्ट आंसर आ जाएगा नन ऑफ दीज। सो इसमें आपको देखो कुछ भी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी, बस लॉजिक लगाना था, बिना पेन उठाए भी आप इनको सॉल्व कर सकते थे। Next question is most of the guitarist are beard males. देखो जो गिटार बजाने वाले लोग होते हैं वो दाढ़ी वाले मर्द होते हैं, ये इसमें कहा गया है, ठीक है। इफ ए रिप्रेजेंट मेल, ठीक है, अगर ए बोलता है कि मेल है, बी बताता है कि बियर्ड वाले मेल है यानी कि दाढ़ी वाला पुरुष है, ठीक है, और सी बताता है गिटारिस्ट है यानी कि वो गिटार बजाते हैं। सो करेक्ट आंसर कौन सा है, आपको बताना है कि most of the guitarist are beard male. ये आपको इन कीवर्ड्स के साथ ध्यान रखकर चेक करना है, ठीक है। सो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आप यहाँ पर देख सकते हो, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। ये वेन डायग्राम इसको बोलते हैं, वेन डायग्राम बहुत इजी है, कुछ भी नहीं करना कैलकुलेट। ए बी सी यानी कि तीनों में थोड़ा थोड़ा पार्ट, यानी कि मेल भी है, बियर्ड वाला मेल भी है और गिटारिस्ट भी है, वैसे ही बाकी दोनों में भी होगा। Which one of the following Venn diagrams correctly illustrate the relation among carrot, food and vegetable? देखो कैरेट क्या है, कैरेट एक वेजिटेबल है और एक फूड भी है। ओके, सो इन तीनों के बीच में रिलेशनशिप अगर देखें तो क्या होगा, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। देखो ये है मान लीजिए वेजिटेबल, ये है मान लीजिए फूड, फूड के अंदर वेजिटेबल्स आ जाती हैं, वेजिटेबल के अंदर कैरेट आ जाता है। सो, ऐसे आप इसको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। Okay, so I hope students आज का ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर कोई डाउट है, किसी भी क्वेश्चन में कोई क्वेरी है तो कमेंट कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर सेशन पसंद आया तो भी मुझे मोटिवेटेड रखने के लिए आप मुझे कमेंट जरूर कर सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.